Next topic is a time when you were sleepy but had to stay awake, कि ऐसा टाइम जब आपको बहुत नींद आ रही थी लेकिन आपको जागना पड़ा। First question is what are the some advantages of getting enough sleep, कि अच्छी नींद लेने के फ़ायदे क्या हैं। फर्स्ट वन इज़ ऑब्वियसली कि बिना कोई शक getting enough sleep plays an important role in shaping people's health, कि लोगों को हेल्दी रखने के लिए अच्छी नींद लेना बहुत ही ज़रूरी है। It help us recharge our energy after a nerve wracking day. Nerve wracking day hard working day, कि अपना हार्ड वर्किंग डे के बाद एनर्जी को रिचार्ज करने में मदद करती है। अवॉइड बीइंग ओवरलोडेड, जिससे हमारा जो माइंड और बॉडी है वो वर्क के कारण, स्ट्रेस के कारण ओवरलोड नहीं होता। For example, an eight hour sleep is believed to help people work efficiently and boost their productivity, कि आठ घंटे की नींद है उससे क्या माना जाता है कि वो लोगों की मदद करती है अगले दिन कि वो अपना काम अच्छे से कर पाएँ और पूरी मेहनत के साथ। If people do do not get enough sleep, लेकिन अगर लोग अपनी अच्छी नींद ना लें, they can find it difficult to concentrate on their task. उस वजह से वो अपने अगले दिन के कामों में अच्छे से कॉन्सेंट्रेट अपना दिमाग जो है वो नहीं लगा सकते। Next question is how people in your country keep track of their sleep, कि आपकी कंट्री के जो लोग हैं वो अपनी नींद को का एक चेक कैसे रखते हैं कि उन्होंने कितने घंटे की स्लीप ली है। So answer is I believe that in this day and age, कि आजकल के टाइम में और आज के दिन में people in my country can take advantage of cutting edge devices to be aware of their sleep, कि आजकल जो इतनी डिवाइसेस चली हैं उनकी सहायता से वो अपनी स्लीप के बारे में प्रॉपर एक चेक रख सकते हैं। Such applications have been invented to analyse their sleep patterns. ऐसी एप्लीकेशन, बहुत सी ऐसी एप्लीकेशंस हैं जो कि इन्वेंट की हुई हैं, उन जिनका आविष्कार हुआ है कि लोगों के स्लीपिंग पैटर्न्स मींस वो कितनी देर सोते हैं, कितनी देर उनकी नींद जो है वो गहरी होती है, उसके ऊपर एक चेक रखे। And even give them some recommendations such as listening to the ocean waves और rain drops which help them to sleep better. और उन्हें सजेशंस भी देती है कि वो क्या चीज़ें करें जिस वजह से उनको अच्छी नींद आए, जैसे समुंदर की लहरों की आवाज़ को सुनना या फिर बारिश की बूंदों के पानी की आवाज़ सुनना। If it were not for those application, अगर ये एप्लीकेशंस ना होती, they might not know what problems they are facing, तो लोगों को पता ही नहीं चलना था कि उनको कौन सी प्रॉब्लम्स जो हैं वो हो रही हैं।
Next question is how do people avoid falling asleep when you are at a meeting, कि आप कैसे अपना खुद को सोने से रोक सकते हो जब आप एक ज़रूरी मीटिंग में हो। Answer is I think that the key factor which keeps people awake at the meeting is that they should go to bed earlier than usual और the tiredness because of insufficient sleep will drain their energy the next day. कि मुझे लगता है कि इसका सबसे जो बेनिफिशियल और इफ़ेक्टिव वे है वो ये है कि मीटिंग से एक रात पहले वो सोने जल्दी चले जाएं, वरना जो थकावट है वो उनके अगले दिन की पूरी एनर्जी को भी निचोड़ लेगी और वो अपनी मीटिंग के फो-, पे फोकस नहीं कर पाएंगे। Moreover, caffeine may also be another option to help people avoid nodding off at the meeting. कि कैफीन जैसे कॉफ़ी भी है वो भी उनको जागने में मदद कर सकती है। For example, I usually drink a cup of coffee before going to work. कि मैं ज़्यादातर जब भी काम पे जाना हो उसको उस पे जाने से पहले मैं एक कॉफ़ी का कप पीती हूँ या पीता हूँ, which keep me conscious all day, जो कि मुझे पूरा दिन जगाए रखता है। नेक्स्ट।